असलाम लेकुम क्लास वन देर स्टुडेंट आयम जर्मेर टीचर नौ वी जिसकर्स पैज नम्र फिटीटू सब्ट्रैक्ट फर्स्ट फॉल वी पुट देट सेचरडे एस की शेप बहुत चाहिए उपर से चुटी नीचे से बढ़ी सेटी एस के इकल होना चाहिए ओर डी आपका टी के इकल होना चाहिए डी, A, Y, D, Saturay सिक्स टी एचच आपका इकल होना चाहिए सिक्स टी एच इकल शेप में जॉन कॉमा टू, जिरो टू, जिरो फुल स्टॉप next one two three four block skip करके हम लिखेंगे classwork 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 लिखने के बाद आपने लिखना है जो आपका one block skip करके आप लिखना है classwork जो आपका classwork है वही आपका home work है one block skip करके आपने home work लिखना है प्लस वन ब्लोक स्किप करके आप लिखना है learn नेक्स्ट आपने heading देनी है वन ब्लोक स्किप करके subtract की subtract subtract लिखने के बाद आपने टू ब्लोक स्किप करके 10 का t लिखना है unit का u लिखना है 10 unit first question हम solve कर रहे है 5 की shape आपने पहले slant में लेकर आना है 1 को फिर आपने C की shape बनानी है यह आपका 5 है 3 आपने 7 की तरह slant में लेकर आना है और फिर ऐसे ही C बना देनी है यह अमारा 3 बन जाएगा 1 complete block covered 4 लिखना है 2 subtract का sign आपने pointer से mention करना है lines जो draw करनी है वो भी pointer से होंगी अब उपर क्या लिखा हुए 3 तो हम 1, 2, 3 3 lines draw करेंगे यह 2 लिखा हुए इसमें से हम 1, 2 lines cut कर देंगे हमारे पास बाकी रह गया 1 तो हम यहां 1 लिखेंगे यह है 5 1, 2, 3, 4, 5 यह है 4 तो 1, 2, 3, 4 cut करेंगे 1, 2, 3, 4 lines cut कर देंगे हमारे पास बाकी रह जाएगा 1 next 1, 2, 3, 4 block skip करके हम लिखेंगे 10 second question के लिए और 1 block skip करके लिखेंगे units के लिए U 8, 4, 2, 2 की शेप बहुत अच्छे ने चाहिए complete block covered 4 next time pointer work use करेंगे pointer से subject का sign देंगे lines draw करेंगे अब 4 में से 4 कट करेंगे तो हमारे पास 0 रह जाएगे 0 की शेप ऐसे ही खड़ी-खड़ी होने चाहिए 8 में से 2 कट करेंगे तो हमारे पास 6 रह जाएगे यह हमारा second question हो गया third question हम next page पर करेंगे अब आप 2 block skip करके लिखेंगे 10s, 10s का T one block skip करके U लिखेंगे unit का U next third question हम solve करेंगे color लिखेंगे 7 7 2 4 1 अब हम यूज़ करेंगे line draw करने के लिए next 2 में से 1 को कट करेंगे तो हमारे पास 1 ही रह जाते है और 7 में से 4 को कट करेंगे तो हमारे पास 3 रह जाते हैं next question number 4 1, 2, 3, 4 4 block skip करके हम लिखेंगे 10th 1 block skip करके हम लिखेंगे unit का U next लिखेंगे question लिखेंगे 5 पहले 1 को slant मिलेंगे फिर C बनाएंगे 5 4 2 0 0 की shape ऐसे ही खड़ी होने चाहिए subject का sign देंगे लिखेंगे लाइन्स ड्रॉख करेंगे अब 0 4 में से 0 तो कट हो नहीं सकता है इसलिए 4 का 4 ही रहेगा और 5 में से 2 को कट करेंगे तो हमारे पास 3 रह जाते हैं 5 1 तो चुडेंट รेक्षी हो। इसलेगे इसलेगे प्रॉख मारे प्रॉट भॉव ख़ीजीभ ऐफ प्रॉड झाल झाल